माता भूमी पुत्रों हम प्रुधी व्याहा अर्थाद धर्ती हमारी माता है और हम उनके पुत्र माता और पुत्र के इस रिष्टे का पवित्र सेतो यानी प्रकृतिक क्रिशी प्रकृतिक क्रिशी प्रकृतिया में धर्ती का अमरित जीवामरित आईए हम जानते हैं कि जीवामृत का निर्मान कैसे होता है प्रयोगों से पता चला है कि 10 किलोग्राम गोबर के साथ गव मूत्र, गुड इवं दो दले चीजों का आटा या बेसन आदी मिला कर यदि उसका प्रयोग किया जाए तो चमतकार क परिणाम मिलते हैं जिसका नाम रखा गया जीवामृत। जीवामृत निर्मान के लिए जरूरी सामक्री देखते हैं 10 किलोग्राम देसी गाए का गोबर, 8 से 10 लीटर देसी गाए का मूत्र, 1.5 से 2 किलोग्राम गोड, 1.5 से 2 किलोग्राम बेसन, 180 लीटर पानी, मुठी भर पेड के नीचे की मिट्टी आसानी से उपलब्ध इन सामग्री से जीवामरित बनाने की विधी भी इतनी सरल है कि कोई भी किसान इसे अपने आप बना सकता है इन सामग्री में से गोड, बेसन एवं गोबर को पानी या तो गव मूत्र का उप्योग करके ठीक से मसल कर लिक्विट जैसा बना ले अब इन सामग्रीयों को एक ड्रम में डाल कर उसे लकडी के एक डंडे से घोलना है ठीक से घोलने के बाद जीवामरित बनने के लिए दो से तीन दिन तक छाया में रख देना है प्रति दिन सुभा और शाम घड़ी की सुई की दिशा में लकडी के डंडे से दो मिनिट तक इसे खोलना है और जीवामरित को बोरे से ढख देना है ये जीवामरित जब सीचाई के साथ खेत में डाला जाता है तो भूमी में जीवानों की संख्या अविश्वस्निय बढ़ जाती है और भूमी के रासायनिक बज्जैविक गुणों में व्रिध्धी होती है जीवामरित को महीने में दो बार या एक बार उपलबदता के अनुसार 200 लीटर प्रती एकड के हिसाब से सीचाई के पानी के साथ दीजिए फलों के पेडों के पास दुपहर 12 बजे जो छाया पढ़ती है उस छाया के पास प्रती पेड दो से पाँच लीटर जीवामरित भूमी पर महीने में एक बार या दो बार गोला कार में डालना है इससे मिट्टी स्वस्त बनती है और फसल भी उतनी ही बेहतर मिलती है इससे किसान के मित्र माने जाने वाले केंचूओं की संख्या बढ़ती है प्राकरितिक क्रिशी में गहरी जुताई की भी जरूरत नहीं होती है इतना ही नहीं प्राकरितिक क्रिशी भूमी गत जल को भी बढ़ती है इस प्रक्रिया से मुख्य फसलों के साथ सयोगी फसलों को भी उगाया जा सकता है गान जीवामरित जीवामरित का ही सूखा हुआ स्वरूप है जिसे फसल बोने से पहले जमीन में मिलाया जाता है धूप में सुखाए गए 200 किलोग्राम गोबर में ताजा बना 20 लीटर जीवामरित मिला कर दो दिन छाया में रखते हैं इसे एक बार फिर धूप में सुखा कर तथा डंडे से पीस कर महीन बना दिया जाता है यही घन जीवामरित है जिसे एक एकड के लिए प्रयोग कर सकते हैं प्राकृतिक खेती का एक अवश्चक आदान बीजामरित है बीजामरित जहां बीज को बीज जनित रोगों से बचाता है वहीं इसकी अंकुरन ख्षमता को अदबुत रूप से बढ़ाता है देशी गाए के 5 किलोग्राम गोबर, 5 लीटर गव मूत्र, 50 ग्राम बुझा हुआ चूना और थोड़ी सी मिट्टी को 20 लीटर पानी में मिला कर बीजामरित बनता है एक रात रखने के बाद इसमें 100 किलोग्राम बीज का संसकार किया जाता है इसके एक दिन बाद संसकारित बीज बुआई के लिए तैयार हो जाता है आच्छादन प्राकृतिक खेती का एक महत्वपूर्ण नियम है खेती वाली सारी भूमी को फसल अवशेश से या छोटी अवधी की अंतर फसलों से पूरा ढख दिया जाता है आच्छादन भूमी में नमी बनाए रखता है तथा वातावरन से नमी को खीच कर खेती हेतू पानी की खपत को भी अदबत रूप से घटाता है जीवानों एवं केंचूओं की गती वीधियों को बढ़ाता है खर पतवार को नियंतरित करता है तथा अंत में विघटित होकर जमीन से कार्बन उटसरजन को रोक कर भूमी के जैविक कार्बन क्षमता को बढ़ाता है इस क्रिशी विधि में वापसा निर्मान भी एक महतोपून प्रक्रिया है जिसमें भूमी में हवा और नमी का बराबर संतुलन बनाया रखा जाता है प्राक्रितिक क्रिशी विधि केवल भूमी की उद्पादन क्षमता को ही नहीं बढ़ाती है बलकि ये कीट इवं बिमारियों के रोक्थाम के लिए भी एक प्रभावी विकल्प देती है फसलों पर कीट पतंगों की रोक्थाम के लिए स्थानिय वनस्पती पर आधारित, सस्ता तथा किसान की खेत में ही बनने वाला आदान है अगनी अस्त्र पाँच किलोग्राम नीम या अन्य स्थानिय पौधा जिसे गाए नहीं खाती के पत्ते 20 लीटर देसी गाए का मूत्र, 500 ग्राम तंबाकू पाउडर, 500 ग्राम हरी मिर्च, तथा 50 ग्राम लहसून के पेस्ट को मिलाकर धीमी आच में उबालकर 48 घंटे के लिए रखा जाता है सुबा शाम दो-दो मिनिट के लिए खोले इस ग्रोल को 6 लीटर प्रती 200 लीटर पानी में मिलाकर एक एकर में छिड़काव करते हैं नीमास्त्र, ग्रमास्त्र, दश्पर्णी अरक इत्यादी भी कीट पतंगों की रोख थाम के लिए उपयोग में लाए जाते हैं इसी तरह खट्टी लसी, कट्डी, सौठास्त्र इत्यादी प्रभावी रूप से विविन बिमारियों की निवारन के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं प्राकृतिक क्रिशी से देश में नई उर्जा का संचार हो रहा है हमारे एक पत्म पुरस्कार विजेता सुधास जी करके हैं महराज सके उन्होंने जीरो पजेश खेती का एक विचार विशित किया है ये वो प्राकृतिक खेती वाला विशे है इससे हमारी धरती मा भी बचती है हमारा पानी भी बचता है और फसल भी अच्छी और पहले से जादा होती मेरा आप सभी किसान सात्यों को देश भर के किसान सात्यों को आगर हैं आप भारी बात को समझेंगे मुझे पक्का विश्वाथ है आप उसको अपने खेत में लागू करेंगे आजादी के अमरित महटसव के इस शुभ अवसर पर वर्तमान खेती की दशा एवं दिशा हे तू माननिय प्रधान मंतरी जी का ये अती महतुपोन आहवान है देश के लाखों किसानों ने इस विधी को स्थापित कर दिया है गुजरात प्रदेश का डांग जिला तो पूरा ही प्राक्रिति खेती जिला घुशित कर दिया गया है देश के कई गां आज इस ओर परिवर्तित हो रहे हैं क्योंकि इससे किसानों के जीवन में उन्नती आ रही है मेरा नाम सत्या है मेरे डेर सौ पूदा है जिसमें मैं पकरति खृती कि अब स्प्रे कर रहे हूं अगर देर ही लिए स्प्रे हम दुकानों से करते थे तो उससे हमारे खर्चा जादाता था पैसा जदा लगता था और इसमेरे को खर्चा भी कम है और फल भी अच्छा बन रहा है जिसके लिए हमें युरिय डालने की कोई जुरूरत नहीं अभी इसमें पहले सर अगर पांच अजार का खर्चा हमारा आता था सप्रे का तो अभी हमारा पांसो का भी शायद खर्चा नहीं आया है इसलिए मैं अपने भी किचे से शुरू करा है पर इस साल में सब को पता रही हूं कि आगे के लिए आप ही जो मैंने किया अपने भी किचे में आप इसे प्रे करके दिखो दिल खुश हो जाता है सर जब अपनी फसल से अच्छे से आये तो दिल भी खुश हो जाता है सर जब से और काउनी है, एक अपने पास पुट्टू क्याट्टे वाला है, स्थानी भाचा में अगणा बोलते है, एंटी ऑक्षिडन्ट सबसे जादा इसमें है, ये धान हमारे पास दो वेराइटी का है, ये लाल वाला चाहल है, और ये अगे वाला जो है स्पेथ चाहल है, इसकी खा हैंगे इस खेत में हमने पंच सुत्रिय भाग लगाया है, इसमें शेब, किन्नू, आडू, अलुखारा, अंजीर और ये बैड पे पूरे में अल्दी है, और अल्दी के निचे चना है, इस से हमारी केवल इंट्रक्रोप की जो इंकम है, वो करीब एक साल में डेड से डाइ हमारा पैसा भी बचा और टाइम भी बच रहा है, और हमारी खेती का, हमारी धर्ती मा का स्वास्ते भी अच्छा हो रहा है, और उसके साथ हमारा भी स्वास्ते अच्छा हो रहा है, यही तो है आत्मनिर्भर किसान, जो ला रहे हैं गाउं गाउं में समर्थी, और बना रही आत्मनिर्भर भारत प्राक्रितिक क्रशी आत्मनिर्भर भारत के आत्मनिर्भर किसान की खुशी